दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दो अलग अलग तरीके के इतने टेस्टी और आसान Biscuit की Recipe जिनको हम घर में बनाकर तैयार करेंगे। और यकीन मानिए, इनके लिए हमें ना तो किसी ओवन की ज़रूरत है, ना ही अंडा चाहिए, ना ही कोई मोल्ड चाहिए। बड़ी आसानी से हम इनको बनाएंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बनाने में बेहद आसान है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं अपनी पहली Recipe को। सबसे पहले हम बनाएंगे Nariyal Ke Biscuit, जिसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए चलिए हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप लिया है मैदा और एक कप ही मैंने लिया है नारियल का बुरादा। इसी के साथ में एक तिहाई कप हमने ली है चीनी, जिसको हमने मिक्सी के जार में डालकर पीस लिया था। आधा कप हमने ले लिया है बटर। सारी चीज़ें हमें रूम टेम्परेचर पर लेनी है। अब लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसके अंदर हम सबसे पहले इस बटर को डाल देंगे। अब जैसे मैंने यहाँ पर बटर का यूज किया है, आप चाहें तो देसी घी का भी यूज कर सकती हैं। अब इसको थोड़ा सा हमें फेंटना है, इस तरीके से विस्कर ले लेंगे और इसको थोड़ा सा फेंट लेंगे। अब इसको हम फेंट लिया है, इसमें हम डाल देंगे जो चीनी हमने पीस कर रखी थी ना, तो सारा पाउडर डाल देंगे और इसको तब तक फेंटेंगे जब तक कि इसका क्रीमी सा टेक्सचर ना हो जाए। मतलब जैसे क्रीम होती है ना, व्हिपिंग क्रीम, उस तरीके का ये हो जाएगा। बस इतना हम इसको फेंटेंगे हल्के हल्के हाथों से। इसको साइड में से हटाकर बीच में करेंगे और थोड़ा सा फिर से फेंट लेंगे इस तरीके से। देखिए आप इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल ऐसा हो गया है जैसे कि व्हिप्ड क्रीम होती है ना, हम उसको फेंट लेते हैं। अब इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे नारियल का बुरादा, साथ ही में डाल देंगे मैदा और आधा चम्मच डाल देंगे बेकिंग पाउडर। याद रहे बेकिंग सोडा नहीं डालना है, बेकिंग पाउडर डालना है। हल्के हाथों से इसको मिला देंगे सारी चीज़ों को। और ये देखिए इस तरीके से मिलाने के बाद अब हम लेंगे थोड़ा सा दूध, रूम टेम्परेचर पर लिया है, थोड़ा थोड़ा दूध इसमें डालेंगे और इसको हल्के हल्के हाथों से इकट्ठा सा कर लेंगे, मतलब एक डोसा बनाकर इसका तैयार कर लेंगे। इस तरीके से देखिए हमने इसका एक सेमी सॉफ्ट डो बना लिया है। अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे लगभग दस मिनट के लिए रेस्ट पर। देखिए थोड़ा सा ही दूध लगा है। अब दस मिनट बाद हमने इसको निकाल लिया है। अब हम लेंगे एक इस तरीके की स्पून, ताकि हमारे सारे Biscuit एक ही साइज के बने। थोड़ा थोड़ा मिक्स लेंगे इसमें से इस तरीके से और इसको हाथों से दबाते हुए प्रेस करेंगे और बाहर निकाल लेंगे। अब इसको अपने अनुसार जैसा आप इसको आकार देना चाहे वैसा बना सकती हैं। इस तरीके से Biscuit बनाकर इसका तैयार कर लेंगे। ये देखिए अब हम लेंगे थोड़ा सा नारियल का बुरादा, और नारियल का बुरादा ना हमें सिर्फ इसके एक साइड पर लगाना है, जिधर से हम इसको नीचे की तरफ रखेंगे ना उधर नहीं लगाएंगे। और इसी तरीके से हमें सारे Biscuit बनाकर तैयार करने हैं। और ये लीजिए सारे Biscuit हमने बना लिए हैं। अब हम इनको दस मिनट के लिए फिर से फ्रिज में रख देंगे रेस्ट के लिए। उसके बाद हम इनको बेक करेंगे। तो इनको फ्रिज में रख देते हैं और अपना आगे का काम कर लेते हैं। अब मैंने लिया है ये idli cooker और इसमें मैंने नमक डाल दिया है। ये मैंने पहले यूज किया हुआ नमक है, इसी का मैं यूज कर रही हूँ। इसको दस पंद्रह मिनट के लिए हम प्री हीट होने देंगे। अब हमने इडली की जो ट्रे है उसमें सारे बिस्किटों को लगा दिया है इस तरीके से। अब इसको रख देंगे idli cooker में, ढक देंगे और इसको लगभग बीस मिनट के लिए हमें बेक करना है। बीस मिनट बाद हम इसको चेक कर लेंगे कि हमारे Biscuit हुए हैं या नहीं। बीच में इसको नहीं खोलेंगे। तो चलिए बीस मिनट तक इसको छोड़ देते हैं।
और ये देखिए 20 मिनट बाद हमने इसको खोल दिया है। आप ये देख पा रहे होंगे जो Biscuit है वो नीचे से ब्राउन कलर इनका हो गया है। इसका मतलब हमारे Biscuit अच्छे से बेक हो चुके हैं। अब हम इनको idli cooker में से निकाल लेंगे और ट्रे को बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद ही हम इनको डिमोल्ड करेंगे। गरम-गरम को हम नहीं निकालेंगे, नहीं तो ये टूट जाएंगे। तो इनको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं और उसके बाद हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे। और ये लीजिए सारे Biscuit हमने डीमोल्ड कर लिए हैं। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना सारे Biscuit, और देखकर कोई बता भी नहीं पाएगा कि इसको हमने बिना ओवन के बनाया है, idli cooker में बनाया है। एकदम परफेक्ट Biscuit बनकर तैयार हुए हैं और खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी हैं कि आपको ये बेहद पसंद आएंगे। तो आप इनको बनाइए और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये Recipe कैसी लगी। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं अपनी अगली Recipe को। अब हम बनाएंगे सूजी के टेस्टी, क्रिस्पी और खस्ता Biscuit, जिनको हम बनाएंगे बिना ओवन के, वो भी फ्राई करके। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं हम। इन बिस्किटों को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक बड़ा सा बाउल और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप हमने लिया है घी। तो घी यहाँ पर हमें लेना है सेमी मेल्ट, ना तो पूरी तरीके से पिघला हुआ हो और ना ही पूरे तरीके से जमा हुआ हो। इसी के साथ में इसमें डाल देंगे हम, ये हमने ली है चीनी, जो कि है एक तिहाई कप चीनी, यहाँ पर मेजरिंग कप से नाप कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप हल्का गुनगुना दूध, मतलब कि हमें चीनी को घोलना है ना, तो इसलिए हल्का गुनगुना हमें दूध लेना है। अब इसको अच्छे से मिलाएंगे चीनी के घुलने तक। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको हल्के हाथों से मिलाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे सूजी। तो सूजी यहाँ पर हमें डालनी है दो कप, और ध्यान रहे बारीक सूजी का हमें यूज करना है। अगर बारीक सूजी ना हो तो आप मिक्सी के जार में डालकर उसको चला सकती हैं, उसके बाद उसका यूज कर। अब इन बिस्किटों में अच्छी सी बाइंडिंग देने के लिए हम डालेंगे, यहाँ पर हमने लिया है ये आधा कप गेहूं का आटा। आप गेहूं का आटा ना डालना चाहे तो इसमें मैदे का भी यूज कर सकती हैं। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच भरकर मिल्क पाउडर, अच्छा टेस्ट आने के लिए। ये ऑप्शनल है, आपको अच्छा लगे आपके पास हो तो डाल दें। साथ ही में इसमें हम डालेंगे, ये हमने लिया है आधा कप नारियल का बुरादा। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इन बिस्किटों के अंदर। अच्छे से सभी चीज़ों को हमें मिला देना है बहुत बढ़िया तरीके से। अब इसमें डालूँगी मैं एक चम्मच, ये मैंने लिया है गुलाब जल। आप चाहें तो वनीला एसेंस भी डाल सकती हैं अगर आपके पास गुलाब जल ना हो। अब सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद ना इनको हमें दस मिनट के लिए रेस्ट पर रखना है, क्योंकि हमने सूजी का यूज किया है। अभी आपको ये पतला लग रहा होगा, लेकिन जैसे हम इसे रेस्ट देंगे ना ये सेट हो जाएगा। तो चलिए इसको हम छोड़ देते हैं लगभग दस मिनट के लिए रेस्ट पर। और ये देखिए दस मिनट तक रखने के बाद ये बहुत अच्छे तरीके से गाढ़ा हो चुका है। जो सूजी है ना उसने सारा जो दूध है उसको एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम हाथों को थोड़ा सा चिकना करेंगे और हल्के हल्के हाथों से ना इसको इस तरीके से इकट्ठा करेंगे। इसका डो नहीं बनाना है, बस इस तरीके से हमें इसको इकट्ठा कर लेना है। अब हाथों को हम ग्रीस कर लेंगे और इसमें से ना थोड़ा थोड़ा लेंगे हम मिक्स इस तरीके से और हल्के हल्के हाथों से इसके हम Biscuit बनाना शुरू करेंगे। तो जैसे आप चाहें वैसे इसके Biscuit बना सकती हैं। इस तरीके से बनाएंगे और हल्के हाथों से इसको प्रेस कर देंगे। देखिए कितनी आसानी से बनकर तैयार हो गया है, लग रहा है ना कितना बढ़िया। अब इसको और अच्छा लुक देने के लिए स्पैचुला लेंगे और इस तरीके से इस पर हल्का हल्का सा हम डिज़ाइन बना देंगे ताकि ये देखने में बिल्कुल मार्केट जैसा बने। ये देखिए, तो चलिए सारे Biscuit हम बनाकर ऐसे ही तैयार कर लेंगे।
और ये देखिए सारे Biscuit हमने बनाकर प्लेट में रख लिए हैं। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना देखने में। और अभी तो ये पूरे बने भी नहीं हैं क्योंकि अभी हम इनको करने वाले हैं फ्राई। तो चलिए हम अपनी आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो बिस्किटों को फ्राई करने के लिए पैन के अंदर हम थोड़ा सा तेल चढ़ा देंगे। आप चाहें तो देसी घी में भी इनको फ्राई कर सकती हैं, जैसा आप चाहें। तो तेल हमें ज़्यादा नहीं चढ़ाना है, बस थोड़ा ही चढ़ाना है और इसको हल्का सा हमें गर्म करना है। अब एक एक करके हम इसमें बिस्किटों को डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है और लो फ्लेम पर ही हमें इनको अच्छे से पलटते हुए फ्राई करना है। बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, जितना धीरे धीरे आप इन बिस्किटों को फ्राई करेंगे ना, यकीन मानिए उतने ही टेस्टी, क्रिस्पी और खस्ता हमारे ये Biscuit बनकर तैयार होंगे और आपको खाने का मज़ा आएगा। तो ये देखिए धीरे धीरे हमने इनको लगभग आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर फ्राई कर लिया है। बिल्कुल अंदर तक ये सिक चुके हैं और इन पर बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है, आपको देखने से ही लग रहा होगा। ये देखिए मैं आपको उठाकर भी दिखा रही हूँ कि कितने बढ़िया हमारे ये Biscuit बनकर तैयार हुए हैं। वाह, आ रहा है ना देखते ही मुंह में पानी। तो जब घर में ही हम इतने बढ़िया Biscuit बना सकते हैं तो मार्केट से लाने की क्या ज़रूरत है, तो आप इनको बनाइए। तो चलिए इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। और ये लीजिए सारे Biscuit हमने फ्राई कर लिए हैं, सभी Biscuit बनकर तैयार हैं। देखिए देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं, यकीन मानिए खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो इस तरीके से आप इसको बनाकर एयर टाइट कंटेनर में भरकर स्टोर कर सकती हैं और महीना दो महीना भी ये ख़राब होने वाले नहीं हैं। बस जब कभी भी आपका मन करे, हल्की फुल्की भूख लगे, आप इनको निकालिए और खाइए। बच्चे तो इनको देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे, उनको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो आप इनको बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी Recipe कैसी लगी। तो मिलेंगे एक और नई Recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।